हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक है Asahyog Aandolan Mein Palamu Avn Ranchi Jile Ki Bhumika Ka Varnan Kijiye। असहयोग आंदोलन शुरू करने हेतु धनी सिंह खेरवार, हीरानंद ओझा, दुर्गानंद ओझा, बिंदेश्वरी पाठक, देवकी प्रसाद सिंह, शेख मोहम्मद हसन और देवनारायण मेहता कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में भाग लेने के लिए पलामू से गए थे। वहां से लौटने के बाद उन्होंने असहयोग आंदोलन की पूरी रूपरेखा तैयार की थी। धनी सिंह खेरवार, जिसे पलामू का राजकुमार शुक्ल कहा जाता है, गांधी जी से मिले थे और उन्होंने किसानों की समस्याओं से उन्हें अवगत भी कराया था। गांधी जी ने उनसे कहा था कि कपास बोवो, चरखा चलाओ, कपड़ा बुनो, लगान बंदी करो, पलामू गोरों के अत्याचार से मुक्त हो जाएगा। देवकी प्रसाद सिंह उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में गठित बिहार छात्र संघ के प्रांतीय महासचिव भी थे। इस संघ के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। अतः असहयोग आंदोलन को पलामू में सफल बनाने के लिए उन्होंने डाल्टनगंज में अक्टूबर 1920 ईस्वी में बिहार छात्र संघ का एक अधिवेशन आयोजित की। इस त्रिदिवसीय अधिवेशन की अध्यक्षता अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के प्रमुख नेता एवं गांधी जी के मित्र सी एफ एंड्रेज ने की। इस अधिवेशन में शामिल होने वाले प्रमुख नेता मौलाना मजहरुल हक, अब्दुल बारी, राजेंद्र प्रसाद, जयप्रकाश नारायण, मधुसूदन दास, मनोरमा देवी, बजरंग दत्त शर्मा आदि थे। वक्ताओं ने अपने ओजस्वी भाषण से अंग्रेजी शासन के शोषण दमन की भर्त्सना की और जनता से असहयोग आंदोलन से जुड़ने और इसे सफल बनाने की अपील की। इस अधिवेशन में उपस्थित लोगों ने शपथ ली, मैं संकल्प लेता हूँ कि ऐसे किसी वस्त्र या पोशाक का व्यवहार नहीं करूँगा जिसके विषय में मुझे पूर्ण विश्वास न हो जाए कि वह स्वदेशी है। इस अधिवेशन में अब्दुल बारी ने जो प्रस्ताव रखे उसे सर्वसम्मति से पारित कर दिया गया। प्रस्ताव के अनुसार सोलह वर्ष से अधिक उम्र वाले छात्र राजनीति में भाग ले सकते थे। साथ ही वे सोलह वर्ष से ऊपर के उम्र के अपने प्रांत के छात्रों से आग्रह कर सकते थे कि वे सरकारी प्राप्त या सरकार नियंत्रित संस्थाओं से अविलंब बिना शर्त अलग हो जाएं। वे सोलह वर्ष से कम उम्र के छात्रों के अभिभावकों से भी आग्रह कर सकते थे कि वे ऐसे संस्थाओं से अपने बच्चों को हटा लें और राष्ट्रीय विद्यालयों में बच्चों को पढ़ाएं। इसी वर्ष 1920 ईस्वी में डाल्टनगंज में नॉन कॉपरेशन कमेटी गठित की गई, जिसकी कार्यकारिणी में शरीफ मोहम्मद हसन, बिंदेश्वरी पाठक, नौमी लाल आर्य, पंडित भगवत पांडे, चंद्रिका प्रसाद वर्मा, रमाशंकर मिश्रा आदि थे। बाद में यही कमेटी पलामू जिला कांग्रेस कमेटी के रूप में तब्दील हो गई। इस कमेटी को स्थापित करने में बिंदेश्वरी पाठक एवं पंडित भागवत पांडे की मुख्य भूमिका थी। इसी समय पलामू में चल रहे किसान आंदोलन के नेता यदुवंश सहाय भी असहयोग आंदोलन में सक्रिय हो गए।
गांधी जी के आह्वान पर देवकी प्रसाद सिंह ने पढ़ाई छोड़ दी। वे उस समय कलकत्ता में कानून की पढ़ाई कर रहे थे। आदिवासी किसानों की सहायता से धनी सिंह खेरवार ने गारू के जंगलों को साफ किया और कपास की खेती का कार्य प्रारंभ किया। धनी सिंह ने पलामू के जिले में सभा की और उन्हें पलामू का राजा घोषित किया गया, किंतु पलामू के तत्कालीन उपायुक्त एलेम्स ने वहां सशस्त्र बल भेजकर इनके खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी। किसानों पर लाठी चार्ज किया गया और उन पर जंगल कानून के उल्लंघन का आरोप लगाकर कैद कर लिया गया। उसके विरोध में पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को सात सौ की संख्या में खरवार, चेरो और कोरवा ने बिंदेश्वरी पाठक के नेतृत्व में डाल्टनगंज कचहरी पर परंपरागत हथियारों के साथ एकत्र होकर प्रदर्शन का निर्णय लिया। अभी जुलूस कचहरी तक पहुंची ही नहीं थी, पुलिस ने उस पर लाठियां बरसाना शुरू कर दिया। हवा में गोलियां चलाई गई और जुलूस में शामिल लोगों पर घोड़े दौड़ाए गए। इससे कई किसान घायल हो गए। डाल्टनगंज में राष्ट्रीय स्कूल की स्थापना की गई और बिंदेश्वरी पाठक को उसका हेडमास्टर बनाया गया। यह स्कूल जल्द ही कांग्रेसी गतिविधियों का केंद्र बन गया। डाल्टनगंज में कायस्थ पाठशाला खोला गया। हुसैनाबाद में सरकारी अनुदान प्राप्त टोला स्कूल को माध्यमिक विद्यालय में बदल दिया गया। गांवों में पंचायतों की स्थापना हुई और मामले पंचायतों में सुलझाए जाने लगे। पलामू में असहयोग आंदोलन को सफल बनाने में टाना भगतों का महत्वपूर्ण योगदान था। चंदवा संप्रति लातेहार जिला पुलिस के एक अधिकारी ने लिखा, टाना भगत सरकार की परेशानी के सबब बने हुए हैं। वे जगह जगह सभा कर रहे हैं और अपने को गांधी जी के सच्चे अनुयायी बता रहे हैं। उन्होंने बेगार करने से मना कर दिया है और चौकीदारी टैक्स देने से इनकार कर दिया है। टाना नेता कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में भी शिरकत किए और आश्चर्य है कि उन्होंने अपनी यात्रा पैदल ही की थी। सात मार्च उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को राजेंद्र प्रसाद ने डाल्टनगंज का दौरा किया। उन्होंने यह एक जनसभा को संबोधित किया और लोगों को असहयोग आंदोलन के विचारों के बारे में बताया। उनके भाषण ने लोगों में राष्ट्रीयता की भावना को और भी अधिक बढ़ा दिया। उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी तक आंदोलन को और भी बल मिलने लगा। पांकी, जपला और अन्य स्थलों पर राजनीतिक सभाएं होने लगी। अब जनता आंदोलन में शरीक होकर निषेधात्मक और रचनात्मक दोनों प्रकार का कार्य करने लगी। अक्टूबर नवंबर उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में रामनाथ पांडे, भागवत पांडे और बिंदेश्वरी पाठक द्वारा चलाए गए खद्दर और चरखा आंदोलन को काफ़ी सफलता मिली और लोग स्वदेशी कपड़े का प्रयोग करने लगे। वाराणसी योग आश्रम में मनीन्द्रनाथ स्वामी डाल्टनगंज आए और उन्होंने सात मार्च उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को अपना भाषण प्रभावकारी और लोगों को उत्तेजित करने वाला था। फलतः पलामू के उपायुक्त ने उन्हें तत्काल धारा एक सौ चौवालीस के तहत नोटिस पकड़ा दिया। उनसे कहा गया कि यदि जरूरत पड़ी तो उन पर आपराधिक कानून भी लागू किया जा सकता है।
इस बीच आंदोलन की गतिविधियों से परेशान बिहार और उड़ीसा सरकार के मुख्य सचिव जी रेनी ने इकतीस जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस को सभी मजिस्ट्रेटों एवं कलेक्टर्स को निर्देश जारी किया कि वे आंदोलन के दमन के लिए कदम उठाएं। देवकी प्रसाद सिंह ने इस दमन निर्देश के लेकर 28 फरवरी 1921 को लेजिस्लेटिव काउंसिल में काम रोको प्रस्ताव लाया और कहा, इस कस्ती पत्र ने स्थानीय अधिकारियों को सभी उपलब्ध साधनों के प्रयोग का अनियंत्रित अधिकार दे दिया। इधर पलामू के आयुक्त के निर्देश पर असहयोग आंदोलन के नेताओं की आवाजाही को नियंत्रित किया जाने होगा। हुसैनाबाद में आंदोलन के कार्यकर्ताओं पर धारा एक सौ चौवालीस लगाया गया और कहा गया कि वे लोगों को शराबखाना जाने से रोकते हैं एवं ठेकेदार और उसके कर्मचारियों को तंग करते हैं। इस प्रकार बिहार छात्र संघ की पलामू इकाई, जिला कांग्रेस, किसान नेताओं एवं टाना भगतों ने मिलकर असहयोग आंदोलन को सफल बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इन नेताओं ने गांवों कस्बों का दौरा किया। गांवों में प्रभात फेरियां, जुलूस आदि निकाली गई। देखते ही देखते तीन हजार से अधिक लोग कांग्रेस की चिवनिया सदस्य बन गए। सदस्यता अभियान से असहयोग आंदोलन को बल मिला और जनता सड़क पर उतर आई। फलतः क्षेत्र में सामूहिक चरखा चलाने, खद्दर का उपयोग करने, विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार, शराब की दुकानों पर पिकेटिंग, अस्पृश्यता उन्मूलन आदि कार्यक्रमों का तांता लग गया और देखते देखते पलामू का असहयोग आंदोलन राष्ट्रीय पटल पर छा गया, जिसकी तारीफ स्वयं गांधी जी ने की। रांची झारखंड के अन्य जिलों की अपेक्षा गांधी जी और उनके आंदोलनों को लेकर रांची में अधिक जागरूकता थी। इसके कई कारण थे। प्रथम, रांची के लोग गांधी जी से पहले से परिचित थे, क्योंकि वे यहाँ के लोगों से मिल चुके थे और कई सभाएं भी की थी। चार जून उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी को गांधी जी चंपारण जाने से पूर्व ले गवर्नर एडवर्ड गेट से मिलने पहली बार रांची आए थे। गांधी जी अपने विद्यार्थी जीवन के एक मित्र श्याम कृष्ण सहाय के यहाँ ठहरे थे, जो इस समय लंदन में थे। इससे राष्ट्रीय आंदोलन के प्रति लोगों का जुड़ाव बढ़ने लगा था। गांधी जी की जीवन शैली ने भी लोगों को काफी प्रभावित किया था। गुलाब तिवारी, जो रांची जिला बोर्ड में टंकक थे और राय बहादुर जानकी तिवारी के संबंधी थे, गांधी जी से काफी प्रभावित थे और दया का बाजार नामक एक सोसाइटी स्थापित की थी। के नेतृत्व में रांची में छह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को रॉलेट सत्याग्रह दिवस मनाया गया था। द्वितीय प्रथम विश्व युद्ध का रांची के राष्ट्रवादी ने केवल विरोध किया, बल्कि शांति मार्च एवं सभाएं में भी की थी। लोगों ने रॉलेट एक्ट के खिलाफ भी प्रदर्शन किया था, पर्चे बांटे थे और उपवास रखा था। तृतीय, मौलाना अबुल कलाम आजाद ने अपनी नजरबंदी आठ जुलाई उन्नीस सौ सोलह से सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ उन्नीस के दौरान हिंदू मुस्लिम एकता और शैक्षणिक विकास के लिए जो कार्य किए थे, वे लोगों के जेहन में ताजे थे। मौलाना ने रांची के हिंदू और मुसलमानों के बीच सौहार्द स्थापित किया और रांची में पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सत्रह को अंजुमन ए इस्लामिया स्थापित की, जिसमें हिंदू और मुस्लिम दोनों समुदायों के बच्चे पढ़ते थे। उनके भाषण को सुनने के लिए हिंदू मुस्लिम दोनों समुदाय के लोग बड़ी तादाद में उपस्थित होते थे। नागरमल मोदी, प्रतुल चंद्र मिश्रा, देवकी नंदन प्रसाद, रंगलाल जलान, गुलाब नारायण तिवारी, रामचंद्र प्रसाद आदि तो मौलाना आज़ाद के मित्र बन गए थे। इससे कांग्रेस की गतिविधियां एवं सांगठनिक स्वरूप को भी काफी बल मिला। चतुर टाना भगतों ने अपने आंदोलन के माध्यम से लोगों को जगा दिया था। उन्होंने सभाएं की तथा चौकीदारी न देने एवं स्वशासन की मांग की। पंचम उन्नीस सौ बीस में रांची जिला कमेटी का गठन किया और इसी वर्ष डाल्टनगंज में हुए बिहारी छात्र सम्मेलन में बड़ी संख्या में रांची के छात्रों ने भाग लिया और वहां से कई संदेश लेकर वापस लौटे। अतएव एक अगस्त उन्नीस सौ बीस को गांधी जी ने जब asahyog aandolan की घोषणा की तो रांची के हजारों छात्र और राष्ट्रवादी इससे जुड़ गए। रांची झारखंड में आंदोलन का प्रमुख केंद्र बन गया। प्रमुख कांग्रेसी गुलाब नारायण तिवारी, मौलवी उस्मान, स्वामी विश्वानंद, राम टहल ब्रह्मचारी, नागरमल मोदी, मोहम्मद यूसुफ, मौलवी उस्मान रांची के अंजुमन इस्लामिक मदरसा के हेड थे, जबकि स्वामी विश्वानंद एक प्रमुख श्रमिक नेता थे और कोयला खान क्षेत्र में उनका जबरदस्त प्रभाव था। सभाओं में असहयोग एवं नशाबंदी के पक्ष में भाषण दिए जाते थे और कई ऐसी बातें कही जाती थी जिससे अंग्रेजों के प्रति लोगों में घृणा पैदा होती थी, जैसे कि विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटिश सैनिकों ने तुर्की महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार किया। रांची जिले में उन्नीस सौ बीस ईस्वी के बाद आंदोलन में तेजी आई, जैसा कि रिपोर्ट से पता चलता है कि रिपोर्ट के अनुसार अक्टूबर उन्नीस सौ बीस के अंत तक गांधीवाद एवं असहयोग और नशाबंदी आंदोलन को बहुत कम समर्थन मिला। केवल एक व्यक्ति गुलाब तिवारी धृष्टतापूर्ण संदेशों को फैलाने में विशेष रूप से सक्रिय दिख रहा है। अक्टूबर उन्नीस सौ बीस के बाद आंदोलन के गति पकड़ने के कई कारण थे। राष्ट्रीय स्तर के नेताओं का यहाँ कलकत्ता और बिहार से आगमन होने लगा और उनको कार्यक्रम के लिए जवाबदेही तय की जाने लगी। अठारह उन्नीस नवंबर को रांची के पिंजरापोल के वार्षिक अधिवेशन में कलकत्ता से वरदराज जैन, भोलानाथ वर्मन, मौलवी ज़कारिया, अब्दुल रज्जाक और सुंदर दत्त आए। उनके स्वागत के लिए सैकड़ों लोग स्टेशन पर खड़े थे। ऐसा तब था, शहर में हड़ताल थी, गोवध को रोक दिया गया था और जुलूस पर प्रशासन की नज़र थी। वरदराज जैन, भोलानाथ वर्मन और मौलवी ज़कारिया बीस नवंबर को लोहरदगा गए। वहां उन्होंने सहयोग सभा में भाषण दिए और अभियान चलाने के लिए स्थानीय पदाधिकारियों, सचिव, अध्यक्ष आदि नियुक्त किए। आंदोलन गति पकड़ने लगा था। रांची और लोहरदगा में राष्ट्रीय स्कूलों की स्थापना की गई और सरकारी स्कूलों का बहिष्कार किया गया। डोरंडा में पंचायत कचहरी स्थापित की गई।
उन्नीस सौ बीस इक्कीस ईस्वी के दौरान लोहरदगा, डोरंडा, रांची, मधुकम, इटकी, घाघरा और मांझी, कोकर, तमाड़, गुमला, लुंडुकारो में कई सभाएं की गई और लोगों से असहयोग आंदोलन को सफल बनाने की अपील की जाने लगी। सभाओं में दस हजार से अधिक लोग उपस्थित हुआ करते थे। कई सभाएं गुप्त होती थी। इन सभाओं में आदिवासी और गैर आदिवासी बड़ी संख्या में आने लगे थे। कहा जाता है कि रांची में सभा करने के लिए गांधी जी से भी संपर्क किया गया था, परंतु समय अभाव के कारण वे यहाँ नहीं आ सके थे। उनके बदले राजेंद्र प्रसाद झारखंड के दौरे पर थे और उन्होंने रांची में एक बड़ी असहयोग सभा में संबोधित किया था। यह सभा 21 मार्च उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को हुई थी। रांची में असहयोग आंदोलन के आधार स्तंभ टाना भगत बने हुए थे। उनकी सभाओं में हजारों लोग आते थे। उनके संगठन मजबूत हो चुका था। टाना तूर्य और जीतू के नेतृत्व में उन्होंने लगातार बंदी आंदोलन चला रखा था और अपनी सभाओं में लगातार स्वशासन की मांग कर रहे थे। अब वे असहयोग नेताओं के संपर्क में आने लगे हैं। उन्नीस फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को उन्होंने आबकारी बंदोबस्ती के विरुद्ध रांची में हुई पूर्ण हड़ताल को सफल बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। रांची के पुलिस अधीक्षक की रिपोर्ट के अनुसार आंदोलन तेजी से फैल रहा था और पुलिस सभाओं में जाने से लोगों को रोक पाने में परेशानी महसूस कर रही थी। पुलिस अधीक्षक के अनुसार वह आंदोलन के नेताओं पर धारा एक सौ तिरपन लगाने में असमर्थ है, क्योंकि उच्च न्यायालय ने आदेश दे रखा है कि कथित आपत्तिजनक भाषणों को शब्दांश प्रस्तुत किया जाए और ऐसे भाषणों के सही अभिलेखन की उनके पास कोई व्यवस्था नहीं है। अतः सरकार रांची में उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी का राजद्रोह सभा विधान को लागू करे ताकि इस आंदोलन को कुचला जा सके। इस दौरान पूरे क्षेत्र में सभाओं का तांता लग गया। इकतीस जनवरी से तेरह फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी के बीच एक पखवाड़े में पंद्रह से अधिक सभाएं हुई, जिसमें हजारों लोगों ने भाग लिया। गांव से जत्था का जत्था इन सभाओं में आता है और यहाँ से सरकारी तंत्रों के बहिष्कार, खादी और चरखा का प्रयोग, पंचायतों की स्थापना आदि का संदेश ले जाकर गांवों तक पहुंचाता है। पुलिस अधीक्षक ने सभी थानों को आदेश दिया कि धारा एक सौ चौवालीस के तहत रांची जिले की सभाओं पर रोक लगा दी जाए, खासकर मांडर, कुड़ू, बेड़ो, लोहरदगा थाना क्षेत्र की सभाओं पर जहां टाना भक्तों का जमाव अधिक है। रांची के उपायुक्त ने छोटा नागपुर के आयुक्त को दिए रिपोर्ट में लिखा कि टाना भक्तों का आंदोलन इस क्षेत्र को अशांत किए हुए है। वे असहयोग आंदोलन से जुड़कर उसे नई जिंदगी प्रदान कर रहे हैं। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share जरूर करें।